कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन झारखंड की धरती पर रामगढ़ में 1940 में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आजाद ने की थी। दोस्तों, इस वीडियो में हम अभी यही बात करने वाले हैं कि कांग्रेस का जो 53 यानी कि तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन जो हुआ था झारखंड में और झारखंड में रामगढ़ में हुआ था, इसी के बारे में पूरी जानकारी को देखेंगे। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें होंगी वो सब सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। हो सकता है यहाँ से आप लोगों के लिए क्वेश्चन पूछ लिया जाए। अगर यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए फिर हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो चैनल में नए आए हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट्स नोटिफिकेशन सबसे पहले उनको मिले। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और उससे पहले हम लोग जान लेते हैं थोड़ा सा कांग्रेस के बारे में। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में हुआ था। तो दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उस समय भारत की सबसे बड़ी पार्टी थी स्वतंत्रता से पहले। तो इसकी स्थापना 28 दिसंबर यानी कि 28 दिसंबर 1885 में हुआ था। इसका जन्मदाता ए ओ ह्यूम को कहा जाता है। ए ओ ह्यूम का पूरा नाम एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था। तो दोस्तों, इसका जो जन्मदाता है वह ए ओ ह्यूम को कहा जाता है और इसका पूरा नाम जो था वह था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम था। दोस्तों, भारत को स्वतंत्रता दिलाने के लिए उस समय की ये जो सबसे बड़ी पार्टी थी उन्होंने बहुत जगहों पर अधिवेशन किए थे, प्लानिंग बनाते थे ताकि अंग्रेजों को किस प्रकार से जल्दी से जल्दी हटाया जाए। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि कांग्रेस का जो सबसे पहला जो अधिवेशन हुआ था वह बम्बई में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी और यह 28 दिसंबर 1825 को ही किया गया था। तो यहाँ पर इस चीज़ को भी ध्यान रखना है कि कांग्रेस का पहला अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 को बम्बई में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। अब बात करते हैं कि कांग्रेस का जो रामगढ़ अधिवेशन है या कांग्रेस का तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन, तो इसकी अध्यक्षता जो है उन्होंने मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा किया गया था। यह अधिवेशन 19 से लेकर के 20 मार्च 1940 तक हुआ। तो यह अधिवेशन 19 से लेकर 20 मार्च 1940 तक हुआ था झारखंड की धरती में 1940 में, और वह भी रामगढ़ में। आगे देखते हैं, कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन के स्वागत समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो दोस्तों, उस समय रामगढ़ अधिवेशन के स्वागत समिति के अध्यक्ष जो थे उनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और इस अधिवेशन में भी बहुत सारे कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताएं भी शामिल हुए थे।
सभा स्थल का नाम मजहर नगर रखा गया था और मुख्य प्रवेश द्वार का नाम बिरसा मुंडा के नाम पर रखा गया था। दोस्तों, यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि उस समय जो रामगढ़ में अधिवेशन हुआ था तो उस सभा स्थल का नाम मजहर नगर रखा गया था, तो यह इम्पोर्टेंट हो जाती है। और साथ ही साथ में प्रवेश करने के लिए जो द्वार था, मुख्य प्रवेश द्वार, वह बिरसा मुंडा के नाम पर रखा गया था। और यही बिरसा मुंडा भारत के और झारखंड के बहुत बड़े क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी हुए थे, तो यहाँ पर बिरसा मुंडा के नाम पर इसका प्रवेश द्वार का नामकरण हुआ था। इस अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन आयोजित किया गया और यह कांग्रेस की नीतियों के विरुद्ध सुभाष चंद्र बोस के द्वारा चलाया गया समांतर अधिवेशन था। दोस्तों, यहाँ पर इम्पोर्टेंट है कि इसी अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस के अध्यक्षता में एक सम्मेलन आयोजित हुआ था और वह नाम था अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन। और यह जो था कांग्रेस की नीतियों के विरुद्ध सुभाष चंद्र बोस के द्वारा चलाया गया समांतर अधिवेशन था, क्योंकि सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस की जो नीतियाँ थी वह बहुत सारी चीज़ें पसंद नहीं थी, तो इसी कारण से उनके विरोध में यह एक समांतर अधिवेशन सुभाष चंद्र बोस के द्वारा चलाया गया था। इसी अधिवेशन में, यानी कि कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन में ही फॉरवर्ड ब्लॉक का जन्म हुआ था। तो दोस्तों, यहाँ इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है यह कि फॉरवर्ड ब्लॉक का जन्म इसी रामगढ़ अधिवेशन में हुआ था। एम एन राय ने 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना रामगढ़ में ही की थी। दोस्तों, एम एन राय के द्वारा 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी नाम का एक पार्टी हुआ था, तो उसी की स्थापना एम एन राय ने 1940 में रामगढ़ में ही किया था। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि एम एन राय ने कहाँ पर रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना की थी या कब की थी, या तो फिर रामगढ़ में जो पार्टी बनाए थे एम एन राय ने उस पार्टी का नाम क्या है। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा गया है, तो आप लोग यहाँ पर इसको ध्यान रखेंगे। इस अधिवेशन के प्रथम दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कांग्रेस का एकमात्र प्रस्ताव पारित किया और यह प्रस्ताव सत्याग्रह पर था। दोस्तों, यह जो अधिवेशन था उसके पहले ही दिन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा एक प्रस्ताव पारित किया गया था और यह जो प्रस्ताव था वह सत्याग्रह पर था। तो यह इम्पोर्टेंट हो जाती है कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन। दोस्तों, आप लोगों को बहुत सारे जगहों पर, बहुत सारे पुस्तकों में, बहुत सारी किताबों में आप लोगों को मिल जाएगी कि कांग्रेस का जो चौवनवां वार्षिक अधिवेशन हुआ था वह रामगढ़ में हुआ था, लेकिन हमें यहाँ पर ध्यान रखना है कि तिरपनवां वार्षिक अधिवेशन, और इसी के अनुसार से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको तिरपनवां अधिवेशन जो था 53 वह रामगढ़ में हुआ था 1940 में, यह ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से यह पूरी जानकारी को आप लोग देख सकते हैं, याद करेंगे और अच्छे से पढ़ लेंगे ताकि यहाँ से जितने भी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बना सकते हैं। तो इम्पोर्टेंट जो हो जाती है वह था कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, कितना नंबर का अधिवेशन हुआ था और कब हुआ था, साथ साथ कहाँ हुआ था यह भी इम्पोर्टेंट हो जाती है, और सभा स्थल और मुख्य प्रवेश द्वार का नाम, इन दोनों को बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट तरीके से आप लोगों को याद कर लेनी है। THANK you दोस्तों।